बिस्मिल्लाइराफमान ररहीम अस्सालामौलाइकूम चैन्ट पब्लिशर आपको एक एड़ुकेशन सिस्टम के और एरियास में फिसलिटेट करता है एक एड़ुकेशन सिस्टम में आपका रिटन, टॉट एंड टेस्टिट एरिया इस जिसलिक्सा पजल इनका आपस में टाइटली कनेक्टिट होना और इनका सिंक्रोनाइज होना निहाइप जरूरी है जिसके लिए हमने अपने सिस्टम को SNC 2020 के accordingly SLO based upgrade किया है अब अगर इसमें से कोई भी पॉर्शन कोई भी सेग्मेंट में सिंग होता है तो आपका सिस्टम इंकम्प्लीट है नाओ बिंग अप्रिंसिपल बिंग एगर फैनिसिटूशन वुट्यूशन वुट्यू लाइक क्या आपका सिस्टम इंकम्प्लीट हो फ्कॉर्स नॉट लाइट स्वाइब ने आपको इन ओल एरिया रिटन तॉर्ट और टेस्टेट में एक कम्प्लीट और मेयारी सिस्टम दिया है रिटन एरिया के लिए हमने आपको ऐसे लो बेस्ट हाइबरेट बुक प्रवाइट की है तॉर्ट एरिया के लिए आपको ऐसे लो बेस्ट वीडियो लेक्शर अलोंग विद पावर पॉइंट प्रेसेंटेशन लेसन प्लान वर्क्षीट पूरा पैकेश है, हाओ जब आप RSLO-based paper बनाएंगे, आपका teacher RSLO-based teaching करेगा, RSLO-based book को follow करेगा और आपके student को RSLO-based learning मिलेगी. Now, the question is, जहाँ हमने आपको written or taught area में facilitate किया है, RSLO-based examination में भी हम आपको तंधा नहीं छोलेगे अगर्चे ये हमारे लिए आसार नहीं था रवायती इम्तेहनाद से बचने और ऐसे लोबेस परसाजाद को राइज करने के लिए हमने हर दर्वाजी को खटकटाया क्योंकि रवायती इम्तेहनाद का निजाम अर्सादरास से अंधी और बहरी कौम बनाने में मस्रूफ है यहां पर रवायती इम्तेहनाद के निजाम से मेरी क्या मुराद है हम सब जानते हैं अभी चंद मिनट पहले मेरे कुलीग म्स्टर एक्यू कर ने बहुत डिटेल में आपको रवायती इमतेहनाद पे निजाम की पासेटिक और पेन्फूल पिक्चर आपके साथ शेयर की है एस्टेलो बेस्ट परचाजाद बनाने के अमल को असान तर बनाने के लिए हमने एक खुदकार अप्लिकेशन मुतारिफ करवाई है जिसकी मदद से प्रिंसिपल या इम्तिहानी अमला अपने दिफातर में नहायत आसानी से हर बच्चे के लिए चंद मिन्टों में अलग-अल चाला या पूरी ट्लास के लिए एक इपिपर बनाना चाहते हैं, आप अपनी क्लास को ग्रूप में डिवाइड करके इख़ए लिए या पूरी क्लास के लिए एक य पेपर बनाना चाहते है this application is going to facilitate you लेकिन important बात यहां पर I would like to request my principles kindly इस system का charge आप अपने हाथ मेले आप ये activity अपने administrator को देते हैं या examination controller को देते हैं लेकिन आपने इसको supervise करना है वाई क्योंकि अगर आपने teacher को ऐसे लो बेस पेपर बनाने पे डिप्यूट किया teacher ने पेपर बनाया वही गैस बच्चे को दिये बच्चे ने रटा लगाया पेपर किया इस all system will be a failure would you like to do that of course not now हम आपके time को भी can't have understands आपका time कितना important है इस लिए हमने इस पूरे paper making procedure को चंद मिनट की activity में convert कर दिया अब आपने करना क्या है आपने canter publisher.com अपने search engine पर enter करना है हमारे home page पर आना है paper maker software की option को select करना है this paper maker software page is in front of you अगर आप already is software के साथ registered है sign-in के through आप अपना user id और password enter कीजिए लेकिन अगर आप new user है तो आप sign-up की option को select करेंगे आपके सामने canter paper maker registration form will be open आपने यहाँ पर simple इस form को fill करना है और preschool to grade 8 जिन subjects के papers आपने generate करना है जिन subjects के paper आपको चाहिए जिस selected submit this form आपको user id और password issue कर दिया जाएगा after this you will generate a paper it's a very simple procedure अपने google chrome पर आप enter करेंगे can tab publisher can tab publisher enter करने से आपके समने यह page open हो गया can tab publisher के home page को click कीजिए यहां पर आपके पास paper maker software की option है इसको click करते हैं और यह आपके पास paper maker software open हो गया आप क्योंके हमारा email id हमारा user id और password generate हो चुका है हम sign in करते हैं यहां पर आप अपना user id एंचर करेंगे आपके एंटर एंटर एट फुर यू और इसके बाद हमने अपना password यहां पर एंटर करना है I'm going to enter यह आपके सामने paper maker software open है paper generation की option को आप click करते हैं आपके सामने generate paper manually and generate paper automatically two options है इसमें बहुत मामूली सा difference है मैं automatically paper generate करते हूं और आपको इसका difference भी explain करते हैं अब मैं यह paper for instance November 8th को लेना चाह रहे हूं और जो class है हमारी वो है fifth और हमारा subject जो date sheet में है वो है English load chapters आपके सामने five chapters है मैं एक mid term paper बनाना चाह रही हूं इसलिए मैंने chapter one chapter two और chapter three select किये और इस तीनों chapter से related SLO और question bank को load करने से इन से related पूरा question bank हमारे सामने आ जाता है हमारे इसके साथ attach हो जाता है now you see यहां पर आपके पास mcqs की option है जब हम इसको select करते हैं अगर आपने manually paper बनाना है तो इसको select करने से 115 mcqs जो इन तीन chapter से related है वो आपके सामने आ जाएंगे और आप अपनी मर्जी के mcqs select करेंगे लेकिन मैं automated paper बना रही हूं इसलिए मैंने 10 mcqs in 115 में से 10 mcqs लेने हैं और हर mcq one mark हो का next is short questions when a selected short question की option को select करते हैं इन तीन chapters के 54 short questions हमारे question bank में है उसमें से हमें five short question चाहिए और हर short question two marks का होगा long questions अभी include नहीं करते paragraph एक add करना है हमें seven paragraphs की option है और मुझे एक paragraph उसमें से चाहिए जिसके 10 marks होंगे letter or story बच्चों ने भी नहीं पड़ा है sentence making है और हमारे पास sentence making के लिए इन तीन chapters में nine sets हैं जिसमें से एक set मुझे चाहिए और यह question होगा five marks का एक comprehension एड करते हैं 13 comprehension अवे लेबल है इन तीन chapters के और हमें इसमें से एक चाहिए जिसके five marks हम रखते हैं now calculate the marks यह हमारा 40 marks का paper set हो गया है now I'm going to generate this paper यानि मैंने जो question select किये हैं उनका paper generate करते हैं and here you go you see यह आपने mcqs, short questions, paragraph, sentences और comprehension जो question select किये सब के सब आपके papers में आगे यह वो paper है जो आपने generate किया है just within a click और आपने few minutes में paper generate कर लिया आप इस paper को generate करने के बाद added कर सकते हैं directly इसका print ले सकते हैं या फिर इसको save as करके next time भी whenever you want आप इसका print ले सकते हैं so I'm going to save it to take its print later you see it's just a very simple and user-friendly application still if you have any problem you can watch the video tutorial again or you may call us you may contact us through whatsapp you may write an email to us or you may talk to the marketing executive who visits you but make sure aap ka paper aise lo based hona chahiye it's compulsory now so canta publish your automated paper generator ko avail ki jiye for your convenience thank you